नमस्कार फ्रेंड्स, मैं आपके साथ Kapil Sahu, life science classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे remote sensing a technique of fishing. They are contents introduction remote sensing uh, process of remote sensing types of remote sensing uh, aquaculture development and management application of uh, aquaculture case study conclusion ये हम लोग कंटेंट्स के तौर पर देखेंगे। Uh, अगर परिचय के रूप में अगर remote sensing को देखें तो रिमोट sensing basically एक टेक्निक होता है। Basically fisheries development fisheries place जो होते हैं उसकी पहचान के लिए यूज़ किया जाता है। एक्वाकल्चर मैनेजमेंट क्लाइमेटिक कंडीशन इत्यादि के बारे में पता लगाने के लिए जनरली यूज़ किया जाता है। कोस्टल एरियाज़ के बारे में पता लगाने के लिए और अन्य इनलैंड जो फिशरीज होते हैं उसके बारे में पता लगाने के लिए remote sensing टेक्निक का यूज़ किया जाता है। डिफिनेशन के रूप में अगर remote sensing को देखें तो science and art of obtaining information about an object, तो किसी खास ऑब्जेक्ट का इंफॉर्मेशन प्राप्त किया जाता है। साइंस का एक टेक्निक है जिसकी सहायता से किसी ऑब्जेक्ट के बारे में जानकारी प्राप्त किया जाता है। प्रोसेस अगर देखें remote sensing तो इसके लिए जो है एक ख़ास डिवाइस लगा होता है जिसको सेंसर कहते हैं। ये सेंसर जो सिग्नल के फॉर्म में निकलते हैं और ये सिग्नल्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के फॉर्म में जो है आगे बढ़ता हुआ ऑब्जेक्ट से जाकर टकराता है और वहीं से न्यूमेरिकल डेटा या इमेज के फॉर्म में हमें इंफॉर्मेशन दे देता है। आगे और डिटेल में देखेंगे इसको। आप लोग देख पा रहे हैं ये remote sensing जैसे कि मैंने बताया कि सिग्नल के फॉर्म में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के फॉर्म में ये सिग्नल आगे बैंड के रूप में आगे बढ़ते हैं। इन बैंड का स्पेक्ट्रल बैंड या वेवलेंथ अल, भी अलग अलग होता है, जिनको बताया गया है कितने फ्रिक्वेंसी का कैरेक्टरिस्टिक्स कितना होता है, कितना इफेक्टिव होता है। जैसे नेचुरल कलर या फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी करना है तो 0.4 से 0.7 म्यू एम का यूज़ किया जाता है। ब्लैक एंड वाइट का यूज़ करना है तो 0.7 से 3.0 म्यू एम का यूज़ किया जाता है। थर्मल के रूप में अगर देखें तो फिर 8.0 से 1000 म्यू एम तक का यूज़ किया जाता है। थर्मल इमेज या स्कैनर के रूप में एक वेल सूटेबल डायग्राम इसकी सहायता से प्राप्त किया जाता है। माइक्रोवेव वन एम एम से हंड्रेड सेंटीमीटर तक रडार इत्यादि के माध्यम से हाई फ्रिक्वेंसी इमेज इत्यादि प्राप्त किया जाता है।
इस डायग्राम, इस चार्ट के थ्रू remote sensing के पूरे प्रोसेस को दिखाया जा रहा है। इस प्रोसेस में सबसे पहले remote sensing डेटा, ये जो हमको डेटा प्राप्त करना होता है, रेफरेंस मैप भी इस्तेमाल किया जाता है। रेफरेंस मैप मतलब वो होता है कि संबंधित डेटा जिससे अपने को कंपेयर करने के लिए एक डेटा चाहिए होता है, तो एक रेफरेंस डेटा इस्तेमाल करना होता है। आ, आ, कुछ उस डेटा से फिर मैच करते हुए जियोमेट्रिक और रेडियोमेट्रिक करेक्शन भी करना होता है। इसके वाला इसके बाद करेक्टेड remote sensing डेटा प्राप्त हो जाता है। इस करेक्टेड remote sensing डेटा से इमे, इमेज एनालिसिस किया जा सकता है। फिर अब आफ्टर इमेज एनालिसिस क्लासिफिकेशन भी किया जा सकता है। और उसके बाद इस डेटा को के का वैलिडेशन की भी प्रोसेस होता है। फलस्वरूप एक्यूरेसी असेसमेंट भी किया जाता है। जो डेटा प्राप्त होता है उसका एक्यूरेसी टेस्ट किया जाता है, फिर फाइनल प्रोडक्ट हमें प्राप्त होता है। Remote sensing टेक्निक में जो सेंसर इस्तेमाल किया जाता है वो बेसिकली दो टाइप के होते हैं, एक होता है पैसिव, एक होता है एक्टिव। पैसिव में अगर देखें तो ये नॉन स्कैनिंग और स्कैनिंग दो टाइप के होते हैं। नॉन स्कैनिंग में बेसिकली फोटोग्राफी जैसे नेचुरल कलर या इंफ्रारेड का यूज़ किया जाता है, ये और जबकि स्कैनिंग में जो है मल्टी स्पेक्ट्रल सॉलिड स्कैनर का यूज़ किया जाता है। एक्टिव टाइप का जो सेंसर होता है वो भी दो टाइप के होते हैं, नॉन स्कैनिंग और स्कैनिंग। तो स्कैनिंग जो होता है हाई फ्रिक्वेंसी रडार के रूप में यूज़ किया जाता है, जबकि स्कैनिंग इमेजिंग जो होता है सिंथेटिक अपर्चर रडार के रूप में यूज़ किया जाता है। डायग्राम में जैसे कि दिख रहा है, इस तरह के सेंसर जो पृथ्वी के ऊपर एक पंखा पंखा के शेप में जो सेंसर दिखाई दे रहे हैं, तो ऐसे सेंसर उपग्रह के रूप में स्थापित किए जा सकते हैं या किए जाते हैं। कंपोनेंट अगर देखें remote sensing टेक्नोलॉजी का कंपोनेंट, तो एक एनर्जी सोर्सेस की आवश्यकता पड़ता है। इस, इसके अलावा टारगेट का भी एनर्जी सोर्सेज के रूप में सूर्य का प्रकाश का यूज़ ही किया जाता है। किसी टारगेट की ज़रूरत पड़ता है, जिस स्थान के बारे में अपने को डेटा प्राप्त करना होता है वो टारगेट साइट होता है। इसके अलावा एक सैटेलाइट भी स्थापित करना होता है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट करता है। इसके अलावा ग्राउंड स्टेशन भी चाहिए होता है, ये बेसिकली टारगेट प्लेस ही होता है। इसके अलावा सैटेलाइट डेटा भी अपने को कंपेयर के लिए चाहिए होता है, डिजिटल या हार्ड कॉपी दोनों रूप में चाहिए होता है। इसके अलावा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन या इमेज प्रोसेसिंग सेंटर चाहिए होता है।
इसके अलावा अगर जी नंबर में देखें तो फिर special data analysis and modelling, GIS decision support system भी चाहिए होता है। ये सब होता होता है तो फलस्वरूप जो डेटा या जो इमेजेस चाहिए होता है वो हमें प्राप्त हो जाता है, जैसे कि डायग्राम में देख पा रहे हैं। बेनिफिशियरी के रूप में अगर देखें इस remote sensing तो रिडक्शन ऑफ सर्चिंग टाइम, तो अगर हम लोग फिजिकली खोजने निकले तो फिर हो सकता है कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए। तो remote sensing टेक्निक के ज़रिए ज़्यादा fishing, जहाँ ज़्यादा fishing की संभावनाएँ हैं, फ़िश का अमाउंट ज़्यादा है, ऐसे सर ऐसे एरियाज़ को तलाश किया जा सकता है इजीली। इसके अलावा फ्यूल ऑयल इत्यादि का बचत किया जा सकता है, ह्यूमन एफर्ट का को भी बचाया जा सकता है। इसके अलावा इनकम को भी बचाया जा सकता है और बढ़ाया जा सकता है।
तो
remote sensing का यूज़ अगर एक्वाकल्चर फील्ड में अगर देखें तो इसको दो टाइप से बांटा जा सकता है, एक तो विजिबल या इंफ्रारेड, दूसरा लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग। इस तरह से दो पार्ट में बांटा जा सकता है। विजिबल जो हो, होता है तो एक्वाकल्चर के फील्ड में विजिबल इंफ्रारेड रेस का यूज़ किया जाता है और संबंधित डेटा जैसे कि surface temperature, sea surface temperature जिसको शॉर्ट फॉर्म में एसएसटी बोला जाता है, तो ऐसे इंफॉर्मेशन प्राप्त कर लिए जाते हैं। इसके अलावा लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ये भी remote sensing का एक टेक्निक होता है जिसके ज़रिए जो है टोपोग्राफी मैपिंग इत्यादि इंफॉर्मेशन इंफ्रारेड के बिना ही प्राप्त कर लिया जाता है। कुछ इमेजिंग रडार का भी यूज़ किया जाता है, रडार अल्टीमीटर का भी यूज़ किया जाता है। ये भी remote sensing की तरह वर्क करके wind, wave, current, surface height इत्यादि समुद्री सतह या कोस्टल रीजन या अन्य फिशरीज रीजन या अन्य एक्वाटिक सोर्सेस का पता देता है। एप्लीकेशन अगर देखें remote sensing टेक्निक का तो सी सरफेस टेम्परेचर को पता लगाया जा सकता है ताकि इस टेम्परेचर के ज़रिए वहाँ fishing किया जा सकता है कि नहीं, वहाँ और क्या-क्या संभावनाएँ हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त किया जा सकता है। ओशन कलर, समुद्र के कलर का भी पहचान remote sensing टेक्निक के ज़रिए, सैटेलाइट के ज़रिए बड़ा आसानी से बहुत कम एफर्ट में प्राप्त किया जा सकता है। हो सकता है प्रदूषण इत्यादि की वजह से समुद्र का कलर चेंज हो गया हो तो इत्यादि पॉल्यूशन इत्यादि फैक्टर का भी पता लगाया जा सकता है इस remote sensing टेक्निक के ज़रिए।
इस डायग्राम के थ्रू दिखाया जा रहा है कि समुद्र के कलर को ही शो किया जा रहा है, ब्लू कलर का समुद्री रीजन। वैसे इसी ब्लू कलर की वजह से पृथ्वी को ब्लू ब्लू ग्रह के नाम से या नीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। इस नीला ग्रह के वजह से ही, इस नीला कलर के पानी की वजह से ही धरती पर जीवन है, पेड़ पौधे हैं और इन्हीं पेड़ पौधों की वजह से ही पृथ्वी को हरा ग्रह भी बोला जाता है। और कोई ऐसा ग्रह नहीं है जहाँ ऐसा हरियाली हो, पेड़ पौधे हो या जीवन हो। ओशन सैलिनिटी को भी ज्ञात किया जा सकता है remote sensing टेक्निक के ज़रिए। एक्वाकल्चरल डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट का कार्य भी किया जाता है। एक्वाकल्चर में से जो वाटर रिलेटेड जो भी कल्चर होता है, जिसके अंतर्गत प्रॉन कल्चर भी हो सकता है, फिशरीज कल्चर भी हो सकता है, फ्रॉग कल्चर भी हो सकता है। तो इन इन सब का डेवलपमेंट, इसके अलावा मैनेजमेंट भी related information remote sensing technique के ज़रिए प्राप्त करके इजीली किया जा सकता है। तो उपरोक्त अध्ययन से हमें यहाँ पता चलता है कि remote sensing टेक्निक के ज़रिए ज़रूरी डेटा, ज़रूरी इमेजेस इजीली प्राप्त करके एक उचित प्लान बनाकर fishing एरियाज़ का पहचान करके फिशरीज उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है और फिश फिशेस को सस्टेनेबिलिटी के रूप में, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के रूप में एक नियत अमाउंट में यूज़ किया जा सकता है। कृषि भूमि और fishing साइट का पहचान भी किया जा सकता है। Thank you.